Hi guys, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो देखिए गाइस, एक बहुत ही खूबसूरत सा पैटर्न लेकर आई हूँ। थोड़ा सा बड़ा होगा लेकिन बहुत आसान होगा, बिगनर्स फ्रेंडली होगा। तो आ, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा ध्यान से, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। अब देखिए इसके लिए मैं यहाँ पर नॉर्मल वूल यूज कर रही हूँ और दस नंबर की सिलाइयाँ मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ। तो देखिए पैटर्न बनाने के लिए हमें सात के गुणे में फंदे लेने हैं, सेवन के मल्टीपल में। डिज़ाइन देखिएगा सिर्फ एक ही सिलाई पे पड़ेगा, बाकी आपको सिलाइयाँ जितनी भी आठ या दस जितनी भी सिलाइयों में आप कंप्लीट कर लें वो आपके ऊपर है। आठ सिलाई में भी कंप्लीट कर सकते हैं, दस सिलाई में भी, ठीक है। तो सबसे पहले पैटर्न को स्टार्ट करने के लिए हमें यहाँ पे दो बेसिक रो की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे सबसे पहले मैं जो लाइंस बता रही हूँ ये लाइंस दोबारा रिपीट नहीं होंगी, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए पहला फंदा स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे। फर्स्ट रो है मेरी फ्रंट साइड से, ठीक है। तो देखिए दो फंदे उल्टे बनाऊंगी मैं इस तरह से, धागा पीछे लेके जाऊंगी, पांच फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर। हाँ, सेवन के मल्टीपल में इसमें फंदे पड़ने होते हैं, प्लस आपको इसमें चार फंदे एक्स्ट्रा रखने हैं, ठीक है। ये तो मैं आपको बताना ही भूल गई थी। तो फोर और फाइव, ठीक है, दो चार पाँच, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, पांच सीधे, one two three four five, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। तो देखिए ये दो बेसिक रो हैं, ये रिपीट नहीं करनी है आपको दोबारा। थर्ड रो से हमारा जब ये बेसिक रो की दोनों रो लाइंस बन जाएंगी, इसके बाद हमारा थर्ड रो से पैटर्न स्टार्ट होगा, यानी कि उसे हम फर्स्ट रो बोलेंगे। तो अब देखिए यहाँ पे पहला फंदा स्लिप करेंगे, रॉन्ग साइड से आ गए, तो जो फंदे हमें जैसे दिख रहे हैं वैसे बनाएंगे। तो यहाँ देखिएगा दो फंदे हमें सीधे दिखाई दे रहे हैं तो इन्हें सीधा बनाएंगे, वन टू, धागा अपनी तरफ करेंगे, पांच फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। धागा पीछे, दो फंदे सीधे, वन टू, धागा अपनी तरफ, पांच फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर फाइव, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, वन टू, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा।
अब देखिए यहाँ से हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट होगा। ये दो लाइंस बनाना ज़रूरी है, ये पैटर्न में काउंट नहीं होंगी क्योंकि ये दोबारा नहीं बनाई जाएँगी। अब देखिए करना क्या है, पहला फन, पैटर्न की फर्स्ट रो, पहला फंदा स्लिप करेंगे, ठीक है, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएँगे, वन टू, ठीक है। अब देखिए धागा पीछे ले जाएँगे, एक फंदा बनाएँगे हम सीधा, ध्यान से देखिएगा, ठीक है, सीधा बनाया। अब यहाँ पे हम देखिए इस तरह से धागा घुमाएँगे, इस तरह से एक जाली बनाएँगे, फिर ये तीन फंदे लेंगे, ये चार बचे हैं पैटर्न के, तो हम तीन फंदों में से ये जो स्टार्टिंग के तीन फंदों में से दो फंदे हम पीछे से इस तरह से पकड़ेंगे, ये देखिए इस तरह से सिलाई पे, ठीक, एक मिनट, हाँ, इसके बाद इसको हम निकाल देंगे और इस फंदे को हम आगे ले आएँगे इस तरह से। अब ये बाकी जो दो फंदे हैं वो इसी सिलाई पे चढ़ा देंगे और एक एक करके इनको देखिए वन टू, दो बनाए। अब जो ये देखिए तीसरा फंदा है, क्योंकि यहाँ पे एक फंदा हमारा बढ़ गया जाली वाला, तो इसे हम यहाँ पे एक फंदा कम करना है। तीसरे फंदे को हमें ये लास्ट वाले फंदे के साथ देखिए ये इस तरह से डालेंगे, देखिएगा ऐसे है सिलाई पे, ध्यान से देखिएगा, इस तरह से डालेंगे और ये वाले सिलाई में ऐसे डाल के ये देखिए इस तरह से हम निकाल लेंगे ऐसे, और दोनों फंदों को नीचे गिरा देंगे। तो देखिए इस तरह से बन जाएगा, ठीक है। अब धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे एक फंदा, ये जो पांच फंदे हैं फिर से बताती हूँ, पांच फंदे जो सीधे हैं इनमें से एक फंदा इधर से हम सीधा बनाएंगे और फिर एक फंदा यहाँ पे जाली डालेंगे। अब देखिए जो तीन फंदे हैं इनमें से दो फंदे हम फिर से यहाँ पे देखिए पकड़ेंगे इस तरह से, केबल ट्विस्ट करेंगे यहाँ पे और एक फंदा हम यहाँ लाएंगे, इन दोनों को इधर चढ़ा देंगे और इन दो फंदों को एक एक करके सीधा बना लेंगे, वन टू। अब देखिए ये जो फंदा है इसमें से हम ये वाला फंदा बनाएंगे ऐसे, ये देखिए, और दोनों गिरा देंगे नीचे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, बस ये आपको ध्यान रखने की जरूरत है। अब देखिएगा क्या करना है, ये हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो हो गई, सेकंड रो देखिए। अब जैसे मैं बता रही हूँ बस वही करते जाना है, बहुत सिंपल है। रॉन्ग साइड से हर बार ऐसे ही करना है। पहला फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, पांच फंदे उल्टे, वन टू थ्री, और देखिए जाली वाला फंदा फोर, और ये देखिए फाइव, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, ये देखिए। फिर देखिए धागा अपनी तरफ लाएंगे, पांच फंदे उल्टे, वन टू थ्री, और ये देखिए जाली वाला फंदा फोर फाइव, ठीक है, दो फंदे सीधे।
धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। अब देखिए, अब ऐसे ही ये जो सिलाई निकाली सेकंड रो, ऐसी ही मैं करीबन दो लाइंस रॉन्ग साइड से और बनाऊंगी और फ्रंट साइड से भी दो बनाऊंगी। तो देखिए फ्रंट साइड से आ गए हम। अब ये हमारी थर्ड रो है, ठीक है। पहली सिलाई पैटर्न की हो गई, दूसरी सिलाई रॉन्ग साइड से, अब ये हमारी फ्रंट साइड से तीसरी रो है। तो देखिए इस तरह से उतारेंगे धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, जैसे हमने बेस रो बनाई थी फर्स्ट रो वैसे बनाएंगे इसको, पांच फंदे सीधे। देखिए धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, पांच फंदे सीधे, one two three four five, धागा अपनी तरफ, दो फंदे सीधे। ये रो थ्री हो गई, एक लास्ट का फंदा सीधा। अब देखिए रो टू की तरह ही रो फोर बनेगी। पहला फंदा स्लिप, धागा पीछे, सॉरी इस तरह से देखिए दो फंदे सीधे, वन टू, धागा अपनी तरफ, पांच फंदे उल्टे, one two three four five. थोड़ा जल्दी जल्दी बनाएंगे अब। दो फंदे सीधे, पांच फंदे उल्टे, one two three four five, दो फंदे सीधे, वन टू, एज स्टिच को उल्टा। ठीक है, अब नेक्स्ट रो पे आ जाएंगे फिर से हम। अब ये हमारी रो नंबर फाइव है, तो देखिए एक डिजाइन का गया वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर रॉन्ग साइड से फोर, और ये रॉन्ग ये फाइव। धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, पांच फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, पांच फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। अब फिर से रॉन्ग साइड पे आ जाएंगे। देखिए इस तरह से आया। अब देखिए फिर से दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, पा-, पांच फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, पांच फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा। तो अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट जो रो आई, अब देखिएगा यहाँ पे सेवेंथ रो पे हम यहाँ पे फंदा, सेवेंथ रो जब आएगी तब हम यहाँ पे ये फर्स्ट वाली रो की तरह बनाएंगे। उससे पहले फ्रंट साइड से हम दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे वो पांच फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, इस तरह से बनाएंगे। अब देखिए फिर से हम रो वन की तरह बनाएंगे। यहाँ पे धागा स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे, ध्यान से देखिएगा, इतनी सिलाइयों का गैप हमें बीच में रखना है। अब देखिए धागा पीछे, एक फंदा सीधा बनाएंगे। अब फिर धागा घुमाएंगे, फिर से यही रो वन वाला डिजाइन डालेंगे। अब यहाँ ये रिपीट पैटर्न चलेगा यहाँ से, ये देखिए इस तरह से वन टू। अब देखिए इधर से ये वाला फंदा लेंगे हम इस तरह से, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, एक फंदा सीधा और एक जाली। फिर इस तरह से देखिएगा ऐसे लेंगे, वन टू, ठीक है। फिर ये देखिए इस तरह से, ये देखिए दो फंदे उल्टे। अब देखिएगा गाइस, इसके बाद आपने फिर से वही करना है रिपीट, जो मैंने अभी यहाँ पे बताया था। रॉन्ग साइड से आपको जाना है और फिर वही दो सीधे पांच उल्टे, दो सीधे पांच उल्टे, फिर फ्रंट साइड से आएंगे आप, फिर दो उल्टे पांच सीधे, दो उल्टे पांच सीधे, फिर से रॉन्ग साइड जाएंगे, ठीक है। तो देखिए दो सीधे पांच उल्टे, दो सीधे पांच उल्टे, फिर फ्रंट साइड आएंगे। तो फिर से आप ऐसे ही बनाएंगे, दो उल्टे पांच सीधे, दो उल्टे पांच सीधे, एक बार फिर से आप रॉन्ग साइड आएंगे, दो उल्टे पांच, दो सीधे पांच उल्टे, इस तरह से बना के फिर आप ये डिजाइन डालेंगे। तो जब आप इसे किसी बड़े प्रोजेक्ट में डालेंगे ना तो ये बहुत खूबसूरत लगेगा बनके। देखिए यहाँ पे मैंने इसको डाला हुआ है, देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये पैटर्न, केबल बहुत सुंदर लगती है। ये देखिए आप एक बार इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपने एक्सपीरियंस जो है मेरे साथ share कीजिएगा इंस्टा पे, वहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और मुझे फ़ोटो भी भेज सकते हैं। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन प्रेस कर दें, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय से सबसे पहले मिलते रहें। comment करके बताइएगा कि ये डिज़ाइन थोड़ा सा हटके है, आपको कैसा लगा। फ्रंट साइड से देखिएगा ऐसे दिख रहा है और रॉन्ग साइड से इस तरह से दिखाई दे रहा है, ठीक है। इंस्टा का लिंक प्लस मेरे जो अदर चैनल है उन सभी चैनल्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा इस वीडियो के। अगर आप एक बार विजिट ज़रूर करें, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दें मेरे इस वीडियो को, मेरे अदर चैनल पर भी विजिट करें। मेरा मेकअप का चैनल है जहाँ पर मैं makeup tutorials, DIY, skin care, hair का हेयर केयर रेमेडीज़ देती हूँ, तो वहाँ पर एक बार जाके विजिट कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।